नहीं नहीं, ऐसा कोई फोन नहीं आया है अभी तक। हमको जो जानकारी है किन्हीं को कोई फोन नहीं आया है और कहीं किन्हीं को आया भी होगा तो हमको कोई फोन अभी तक कोई जानकारी हमको नहीं है।
बिहार में CabinetExpansion को लेकर लगातार सस्पेंस बना हुआ है। कल से ये बातें सामने आ रही हैं कि कल ही कैबिनेट का एक्सपेंशन होना था, यानी कैबिनेट विस्तार होना था, मगर कल संभवतः कैबिनेट का विस्तार नहीं हो पाया है। आज ये खबर है कि कैबिनेट का एक्सपेंशन देर शाम तक किया जा सकता है। देखिए, चार बजे से जो है कैबिनेट की बैठक बुलाई गई है, जिसमें पुराने मंत्री जिन्होंने एनडीए की सरकार बनते ही जो है शपथ लिया था, उनके साथ कैबिनेट की बैठक होगी और बिहार वालों के लिए, बिहारियों के लिए मुख्यमंत्री nitish kumar कई बड़े फैसले ले सकते हैं। मगर खबर यह भी है कि BJP विधायकों को फोन आने शुरू हो चुके हैं। कई विधायकों को फोन आ चुके हैं कि आप तैयार रहें, मंत्री बन सकते हैं। देखिए, लगातार सभी मीडिया चैनल्स भी ये खबर को दिखा रही है कि लगातार कौन-कौन से लोग रेस में आगे हैं। हमारे साथ बात करने के लिए BJP के विधायक, बिहार सरकार के पूर्व मंत्री Alok Ranjan जी मौजूद हैं। क्या सीधा सवाल सबसे पहले तो यही कि क्या Alok Ranjan जी को भी फोन आला कमान से आया है कि मंत्री बनने जा रहे हैं?
नहीं नहीं, ऐसा कोई फोन नहीं आया है अभी तक। हमको जो जानकारी है किन्हीं को कोई फोन नहीं आया है और कहीं किन्हीं को आया भी होगा तो हमको कोई फोन अभी तक कोई जानकारी हमको नहीं है।
लेकिन खबर ये भी है कि रेस में उस लिस्ट में आपका भी नाम शामिल है, फिर से बड़ी जिम्मेवारी।
ये हो सकता है, ये हम लोग नहीं कह सकते हैं। पार्टी भारतीय जनता पार्टी के हम लोग कार्यकर्ता हैं।
जी।
पार्टी जहां जो दायित्व देती है, जिस काम के लिए दायित्व देती है, उसमें हम लोग काम करते हैं।
जी।
तो ये तो पार्टी दायित्व जिसको देगी वो काम करेंगे, उनको जो दायित्व मिलेगा उस पर पार्टी के लिए काम करेंगे, सर राज्य के लिए काम किया जाएगा।
मौका आपको पहले भी मिल चुका है, जो एनडीए है और BJP ने आप पर भरोसा पहले भी जताया है। लगता है इस बार फिर से पूर्णतः बड़ी जिम्मेवारी मिलेगी तो उसको निर्वहन करेंगे।
नहीं, हम लोग तो कह रहे हैं, हम तो आपको बता रहे हैं कि ये पार्टी का निर्णय है।
जी।
पार्टी जब जिसको जवाबदेही देगी उस जवाबदेही में पार्टी के कार्यकर्ता काम करते हैं। हम एक कार्यकर्ता हैं, हमको नहीं पता है कि क्या जवाबदेही किसको मिलेगा, मिलेगा कि नहीं मिलेगा, लेकिन जिसको जो जवाबदेही मिलेगा उस पर हम लोग काम करेंगे।
जी। BJP फैसले चौंकाने वाली लेती।
नहीं, BJP में कार्यकर्ता की पार्टी है, कार्यकर्ताओं के लिए निर्णय लिया जाता है और जब जो पार्टी को के हित में और राज्य के हित में, देश के हित में निर्णय होता है, उस हिसाब से पार्टी निर्णय लेती है।
क्या CabinetExpansion आज मुमकिन है कि होगा आपके अंदाज से?
देखिए, हमको तो आप लोग के मीडिया चैनल से हम देख रहे हैं, अभी तक कुछ ऐसा दिखाई नहीं पड़ रहा है।
जी। हम्म।
कैबिनेट विस्तार होना है, वो जल्द होगा, ये निश्चित है, लेकिन आज ही हो जाएगा, शाम में तीन बजे हो जाएगा, चार बजे हो जाएगा, ऐसा हमको दिखाई नहीं पड़ रहा है। जब भी कोई विस्तार होता है तो निश्चित रूप से हमको लगता है पाँच छः घंटे का टाइम जरूर रहेगा और उसमें उस समारोह में सारे एमएलए को भी सूचना दिया जाता है। अभी तक किसी एमएलए को कोई कार्ड उर्ड नहीं मिला है, इसीलिए हमको नहीं लगता है कि अभी इतना जल्द जो आप बता रहे हैं उतना जल्द होगा, ऐसा हमको दिखाई नहीं पड़ रहा।
मतलब हम कह सकते हैं कि फोन की घंटी अभी तक नहीं बजी और जिस समय बजेगी उस समय सस्पेंस टूटता हुआ नजर आएगा।
नहीं, बिल्कुल नहीं बची है। वही वो तो जब जिसको जिसके पास घंटी बजेगी उसका सस्पेंस टूट जाएगा।
अच्छा, तो तेजस्वी यादव भी लेकिन लगातार कह रहे थे और उनके कई नेता हैं जो अब ये दावा कर रहे हैं कि एनडीए में सब कुछ ठीक नहीं चल रही है।
देखिए, तेजस्वी जी ये यही कह करके खुश रहे, वो अपने महागठबंधन में खुश होते रहे, उनको उनकी खुशी कभी भी उनको होने मिलने वाली नहीं है।
हम्म, जी। हम्म,
एनडीए बहुत ठीक है, सब एक हैं, सभी घटक दल एकजुट हैं, सब एक साथ मिल करके हम लोग चुनाव लड़ेंगे और बिहार में एक भी सीट महागठबंधन को होने वाला नहीं है।
इंटैक्ट है एनडीए में सब कुछ,
बिल्कुल सब बहुत बढ़िया है, सब लोग एक हैं, सबका ध्येय एक है, भारत को विकसित राष्ट्र बनाना है। और इसी संकल्प को लेकर के सब लोग देश के यशस्वी प्रधानमंत्री आदरणीय narendra modi जी के नेतृत्व में सब लोग काम कर रहे हैं और सब लोगों को है कि कैसे इस बार एनडीए 400 पार करे, इसके लिए सब लोग काम कर रहे हैं।
लेकिन आप कह रहे हैं इंटैक्ट हैं। उधर chirag paswan ने मुलाकात की थी जेपी नड्डा से, जिसके बाद खबर यह है कि pashupati paras जो है नाराज चल रहे हैं।
देखिए, सबका घटक दल हैं, स्वाभाविक है, सब लोगों का मुलाकात एक दूसरे से होता है और सबसे होगा, लेकिन सब लोग एक साथ हैं, किसी की किन्हीं के बीच में किसी प्रकार का मतभेद नहीं है।
हम्म। तेजस्वी यादव रोजगार की बात कर रहे हैं, सत्रह महीने में जो उन्होंने किया, सत्रह साल में nitish kumar ने नहीं किया।
तेजस्वी जी सत्रह महीने में सत्रह सौ करोड़ रुपए का घोटाला किए हैं, घोटाला किए हैं।
घोटाला।
तेजस्वी जी रोजगार की क्या बात करेंगे, रोजगार तो एनडीए की सरकार देती है। तेजस्वी जी 2005 से पहले उनके पिताजी ने जो सरकार चलाया उसको कोई देखा है कि कोई भूल सकता है बिहार की जनता जो जंगल राज बिहार में था। और आज भी जो ये सत्रह महीना हुआ, इस सत्रह महीना में आपने देखा होगा जैसे ही महागठबंधन की सरकार बनी, राष्ट्रीय जनता दल के सहयोग से बिहार में गुंडा राज, जंगल राज कायम हो गया, बिहार में भ्रष्टाचार बढ़ गया।
जी।
और आज माननीय मुख्यमंत्री जी भी कहे हैं, हमारे माननीय उप मुख्यमंत्री जी कहते हैं कि सारे घोटाला का जो है सो जांच किया जाएगा। तो ये ये बिल्कुल समीक्षा हो रही है।
समीक्षा हो रही है।
और ये सत्रह महीने में सत्रह सौ करोड़ रुपए का घोटाला किए हैं।
तो लग रहा है कि तेजस्वी यादव ने और उनके नेताओं ने, जो मंत्री थे राजद कोटे से, जो घोटाला जो आप कथित तौर पर आरोप लगा रहे हैं, फाइल बंद नहीं होगी, फाइल खुलते रहेगी।
नहीं, बिल्कुल, वो तो हमारे उप मुख्यमंत्री जी बराबर कहते हैं, माननीय मुख्यमंत्री जी सदन में कहे कि हम सबकी जांच कराएंगे। जिस प्रकार से इन लोगों ने घोटाला किया सभी विभाग में, निश्चित रूप से उसकी जांच होनी चाहिए और उसकी जांच सब कराया जाएगा और बिहार में कोई माफिया राज नहीं रहेगा।
nitish kumar ने नौकरी दिया, लेकिन क्रेडिट ले रहे हैं तेजस्वी यादव।
देखिए, उनका काम है, वो तो क्रेडिट लेने का ही काम करते हैं। आज तक जितना बिहार में रोजगार हुआ वो सब एनडीए की सरकार में हुआ है। अभी भी जो रोजगार, इससे पहले जो शिक्षक की भर्ती आप देख रहे हैं, सब एनडीए सरकार के कैबिनेट में पास था, जिसको कि nitish kumar जी ने किया। उनके तो मंत्री और सचिव के बीच बातचीत नहीं होती थी, उन्होंने तो कोई किसी फाइल पर आज तक एक किसी निर्णय में उनका कहीं सिग्नेचर नहीं है, तो फिर वो कैसे दे दिए रोजगार।
लेकिन तेजस्वी यादव का भाषण आपने गांधी मैदान वाला भी सुना होगा, मन से चिल्ला चिल्ला कर उन्होंने कहा था कि इतिहास हमने रचा है।
उनको चिल्लाना ही पड़ेगा, इसी तरह चिल्लाते रहना पड़ेगा उनको, उनसे कुछ नहीं होने वाला है, उनको सबको जेल जाना है। आज जाएं कल जाएं, बिहार के घोटाला में जाएं, देश के घोटाला में जाएं, रेल के घोटाला में जाएं, कि सभी घोटाला, कोई न कोई घोटाला में उन लोगों को जेल जाना सुनिश्चित है।
तेजस्वी यादव जेल जाएंगे?
बिल्कुल जाएंगे, बिल्कुल जाएंगे। उन्होंने, उनके पिताजी ने जिस प्रकार से उन लोग मिल करके, आपने देखा है, अभी तो उनके ऊपर सब सब बेल पर है।
हाँ।
पिताजी तो जेल में जा करके काट के आए हैं, अभी भी बेल में हैं लालू यादव जी, और इनको भी, इनके ऊपर भी चार्जशीट है जमीन के बदला नौकरी देने के मामले में, तो जेल तो जाना ही है।
हाँ। जी। जी। लगता है लोकसभा चुनाव से पहले बड़ा एक्शन हो जाएगा।
देखिए, अपना काम कर रही है सरकार, अपना भ्रष्ट जो है सो अपना काम कर रही है। भ्रष्टाचार को माननीय प्रधानमंत्री जी लाल किले से कहे थे कि हम बिहार में कोई भी भ्रष्टाचार होने नहीं देंगे पूरे देश में, तो उसमें उसके तहत तो वो कार्रवाई चल रही है सब नेता पर, जो जो भ्रष्टाचारी हैं उस सब पर कार्रवाई चल रही है।
जी। जी। amit shah भी जब बिहार आए थे तो उन्होंने भी कह दिया था कि माफियाओं को उल्टा लटका कर सीधा कर देंगे।
निश्चित रूप से ये हमारी सरकार की प्रतिबद्धता है, बिहार में कोई माफिया नहीं रहेगा।
बिहार में योगी मॉडल आ रहा है धीरे धीरे।
बिल्कुल बिहार से में कोई भी माफिया नहीं रहेगा।
तो अब अंतिम सवाल के साथ खत्म करते हैं कि चाचा pashupati paras को की जो नाराजगी है वो BJP दूर कर देगी?
हम कहते हैं कहीं कोई नाराजगी नहीं है, सभी नाराजगी दूर है, सब लोग एक साथ हैं, सब एक साथ मिले हुए हैं, कोई कठिनाई बिहार में एनडीए में नहीं है।
हाँ। चलिए, तो एनडीए में सब कुछ इंटैक्ट है, इसका दावा हमारे साथ बात करते हुए Alok Ranjan बता रहे थे। क्या कैबिनेट का विस्तार आज होगा, कब होगा, इस पर भी उन्होंने खुलकर बताया। बहरहाल इस खबर में बस इतना ही। अगर आपने अब तक Livecities को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्द से जल्द Livecities को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।